Qualitative research में दूसरा जो प्रिंसिपल जहन में रखा जाता है, जहाँ एक सिमेटिक है वहाँ हार्मोनेटिक्स है। हार्मोनेटिक्स क्या है? Study of interpretation of text, what is meaning of a text, क्योंकि टेक्स्ट के अपने मीनिंग होते हैं। How to interpret any text, ये इंटरप्रिटेशन ऑफ टेक्सचुअल डाटा है। कंटेंट एनालिसिस में ये बहुत इम्पोर्टेंट है, जहाँ पे मीनिंग कन्वे किए जाते हैं। ये अक्सर हम डिप्लोमेसी में आ, सुनते हैं कि जो वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं, ख़ास तौर पे ये वो वर्ड्स हैं जो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज़ किए जाते हैं, यानी इंतहाई न्यूट्रल वर्ड्स बताना, ताकि आप कोई भी उसके मीनिंग ड्रॉ कर लें, कहीं पे भी उसको किसी भी तरह से इंटरप्रेट किया जाए। इन 1995 पाकिस्तान में, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में पाकिस्तान में एक किस्म का मार्शल लॉ मुशर्रफ का लगा हुआ था, तो उस वक्त बिल क्लिंटन पाकिस्तान आया और उसने हमारे नेशनल ब्रॉडकास्ट से नेशनल ब्रॉडकास्ट से ख़िताब किया। हालांकि उससे पहले the plan was कि नेशनल असम्बली से एड्रेस करेगा, लेकिन उस वक्त नेशनल असम्बली नहीं थी due to PCO provisional constitutional order. तो आ, उसने आके एड्रेस किया, तो उसने जो वर्ड्स यूज़ किए वो बड़े न्यूट्रल किस्म के यूज़ किए कि democratic values are important in the modern world, what does it mean. कोई ये कहता है कि आ, ये मार्शल लॉ वालों को मैसेज देना था, कोई कहता है कि नहीं उसने डेमोक्रेसी की बात की, वेस्टर्न वर्ल्ड की बात की, उसने आपकी तो बात ही नहीं की, आप एक सॉवरन स्टेट हैं और western world is another sovereign state. लेकिन डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में कहीं ना कहीं मीनिंग कन्वे कर दिए जाते हैं और वो ख़ास तौर पे लैंग्वेज के थ्रू। इसी तरह से जो पुराने डिप्लोमेटिक डॉक्यूमेंट्स निकालें तो उसमें बड़ी न्यूट्रल किस्म की लैंग्वेज यूज़ हो जाती है और इसके अंदर फिर जो रिसर्चर्स हैं वो अपने उस कॉन्टेक्स्ट को, टेक्स्ट के कॉन्टेक्स्ट को और सिंटैक्स को सामने रखते हुए मीनिंग्स ड्रा करते हैं। आ, आ, इसमें इवेंट्स की भी, इवेंट्स के मीनिंग्स भी हैं। मिसाल के तौर पे बाज़ औक़ात टेक्स्ट जो है वो इवेंट्स टेक्सचुअल फॉर्म में इवेंट्स लिखे होते हैं, तो उससे टेक्स्ट के मीनिंग, उसके कहने का ये मकसद था, उसके कहने का ये मकसद नहीं था। अक्सर लोग फॉर एग्जांपल पाकिस्तान में अल्लामा इकबाल के लेटर्स जो हैं टू the different personalities, वो जब लिखे जाते हैं तो उसको इंटरप्रेट किया जाता है कि ये उस कॉन्टेक्स्ट में थे, या क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जो लेटर्स हैं उसको डिफरेंट वे में इंटरप्रेट करने की कोशिश की जाती है। एंड अबव ऑल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो खुतबा हिज्जतुल विदा है उसके टेक्सचुअल मीनिंग, क्योंकि वो टेक्स्ट में लिखा गया है, या सुलह हुदैबिया के जो टेक्स्ट है उसको इंटरप्रेट करने की कोशिश की जाती है कि उसके कॉन्टेक्चुअल मीनिंग ये थे, सिंटेक्सुअल मीनिंग ये थे, उस वक्त में ये ये मीनिंग हो सकते हैं और उसका मकसद ये था, उसका मकसद ये था। तो ये बेसिकली एक किस्म की साइंटिफिक रिगर जो है ना वो डेवलप की जाती है in order to interpret the text. ये कंप्लीटली uh, डिफरेंट है ऑब्जेक्टिविटी की, यानी क्वालिटेटिव रिसर्च में चूँकि हम सब्जेक्टिविटी को देखते हैं तो सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशंस ऑफ टेक्स्ट वो बहुत इंपॉर्टेंट हो रही है, उसको सामने रख के आ, आ, बताया जाता है, जबकि जो subjective experiences and that rely on the person subjective life. ये बेसिकली जो हर्मोनेटिक्स हैं ये ड्रॉ किए गए हैं फर्स्टेहन का जो कॉन्सेप्ट है मैक्स वेबर का, फर्स्टेहन, ये जर्मन में हम फर्स्टेहन पढ़ते हैं लेकिन इंग्लिश में वर्स्टेहन पढ़ा जाता है। तो ओरिजिनल जो वर्ड है, चूँकि मैक्स वेबर जर्मन था तो ये फर्स्टेहन है। आ, आप और मैं जब एक दूसरे से बात करते हैं तो हम अक्सर लफ्ज़ पूछते हैं क्या आपको समझ आ गई, आपने बताया, अगला सर हिला रहा है, तो आप फिर वेरीफाई करते हैं क्या आपको समझ आ रही, क्या मैं वही आपको बात समझ आई जो मैं कहना चाह रहा था। तो टेक्स्ट के अंदर भी ये काउंटर वेरीफाई किया जाता है कि जो उस आथर के मीनिंग है, do you really stand in that way, या जो आर्ट है उसके उसी तरह से मीनिंग है जैसे वो प्रेजेंट किया गया है, या कल्चर जो है, कल्चरल इवेंट्स उसी तरह से इंटरप्रेट किए गए हैं जैसा कि वो एग्जिस्ट करता है, आपने अपनी तरफ से तो कुछ नहीं किया, और थॉट प्रोसेस एक सीक्वेंस वाइज में चल रहा है या नहीं, क्या ये that explain the social phenomena. तो ये ओवरऑल हमें अंडरस्टैंडिंग बताता है, और ये ख़ास तौर पे कॉन्टेक्चुअल एंड हिस्टोरिकल मीनिंग्स इससे ड्रा किए जाते हैं। और हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में जो टेक्स्ट है, यानी इसका मतलब ये है कि जो हम जनरली कंटेंट एनालिसिस करते हैं तो टेक्स्ट का ख़ास तौर पे जो कंटेंट एनालिसिस किया जाता है उसके जो मीनिंग्स हैं वो बेसिकली हर्मोनेटिक्स के जो प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो किया जाता है। बाज़ औक़ात ये ह्यूमन इंटरेक्शन को भी एंड एक्शन को भी जहन में रखा जाता है, लेकिन ज़्यादातर इसके जो फोकस होता है वो बेसिकली टेक्सचुअल जो डाटा अवेलेबल है उसको टेक्स्ट को कॉन्टेक्स्ट सिंटेक्स में इंटरप्रेट किया जाता है लॉजिकल वे में, so that one can um, uh, develop the logic in practice in the qualitative data.